तो पतरस ये कहता है कि हम इस संसार में परदेसी हैं, हम एक सफ़र में हैं और हमें परमेश्वर के पास एक दिन जाना है। हमारा जो निर्धारित घर है, जो परमेश्वर ने निश्चित किया है, वो उस घर तक हमें पहुंचना है। तब तक हम एक सफ़र में हैं और उस सफ़र का क्या नाम है? विश्वास। हम विश्वास के सफ़र में हैं। हमारे पास विश्वास है परमेश्वर प्रभु यीशु मसीह के ऊपर। हमारी आशा है कि वो, उसने हमें चुना है, उसने हमें छुड़ा लिया है, उसने हमारे लिए एक घर बनाया है, जैसे कि उसके वचन में हम देखते हैं। लेकिन हम जब सफ़र में हैं तो हमें जांचने की ज़रूरत है कि हम जिस सफ़र में हम जा रहे हैं उसमें चल जाने से पहले, उसमें चलने से पहले हमें अपने आप को जांचने की ज़रूरत है, अपने विश्वास को जांचने की ज़रूरत है। इस सफ़र का क्या नाम है? विश्वास। हमें अपने विश्वास को जांच लेने की ज़रूरत है। क्या हमारा विश्वास सच्चा है? क्या हमारा विश्वास सही है? ऐसा संभव है कि हम सालों से चर्च आ रहे हैं, सालों से प्रभु को जानते हैं, सालों से हम सेवा भी करते हैं और सालों से हम अलग-अलग क्या बोलते हैं, मसीही जो गतिविधियां होती हैं उनमें हम हिस्सा लेते हैं, उसके बावजूद भी हमारे विश्वास के अंदर हम कमी को प्राप्त, कमी को देख सकते हैं। हो सकता है कि हमारा विश्वास एक सही विश्वास नहीं है। तो हमें अपने विश्वास को जांचने की ज़रूरत है। और याकूब की पत्री से हम देखेंगे कि हम अपने विश्वास को किस प्रकार हम जांच सकते हैं। अपने विश्वास को हम किस प्रकार जांच सकते हैं। हमारा विश्वास किसके ऊपर है? प्रभु यीशु मसीह के ऊपर। प्रभु यीशु मसीह अद्भुत परमेश्वर, सामर्थी प्रभु है, अद्भुत काम करने वाला प्रेमी परमेश्वर, दूसरों पर दया दिखाने वाला परमेश्वर, जीवन देने वाला परमेश्वर, दूसरों के दुखों को समझने वाला परमेश्वर, दूसरों को चंगाई देने वाला परमेश्वर, दूसरों के दुख में खड़े होकर उनका, उनको सामर्थ देने वाला परमेश्वर है। हम उस परमेश्वर के ऊपर विश्वास करते हैं। इतने सारे गुण हमने प्रभु के देखे, मैंने जो बताए हैं, हमने सुने हैं। हालेलुया। तो उस परमेश्वर के ऊपर जब हम विश्वास करते हैं, क्या हमारे विश्वास की बुनियाद सही है? क्या हमारे विश्वास की बुनियाद सच्ची है? क्या हम सही रीति से विश्वास कर रहे हैं? निकोदेमुस नाम का एक व्यक्ति जब प्रभु यीशु मसीह के पास में आए, निकोदेमुस एक धार्मिक, एक शास्त्री, एक, एक अच्छा व्यक्ति था, शास्त्री था वो। हफ्ते में दो तीन बार उपवास करने वाला, दिन में तीन बार प्रार्थना करने वाला, दान देने वाला, लोगों के लिए प्रार्थना करने वाला, परमेश्वर के भजन कीर्तन करने वाला, परमेश्वर का ज्ञान सिखाने वाला व्यक्ति था वो।
लेकिन जब यीशु मसीह के पास में जब वो आए मिलने के लिए प्रभु यीशु मसीह से, तो प्रभु यीशु मसीह ने क्या कहा? आत्मा से जब तक तुम नहीं जन्मोगे, तुम्हें नया जन्म नहीं मिलेगा, तब तक तुम उद्धार नहीं प्राप्त कर पाओगे। प्रभु ने उसको, वो खुद एक बहुत बड़ा धार्मिक व्यक्ति अपने आप को समझता होगा, शायद उसने सोचा होगा कि प्रभु मेरी तारीफ करेगा, लेकिन प्रभु ने उसके अंदर की खामी को उसको बता दिया कि जो भी है तेरी धार्मिकता अपनी जगह पे, सब चीज़ें अपनी जगह पे है, तू मुझे आ, वो प्रभु यीशु मसीह को एक उद्धारकर्ता परमेश्वर के रूप में शायद पहचान नहीं पा रहा था, एक गुरु के रूप में शायद देख रहा होगा। और प्रभु के पास में आया तो प्रभु ने उसको बोला कि तुम्हें उद्धार चाहिए, तुम्हें नया जन्म प्राप्त करना जरूरी है। तो परमेश्वर के सामने हम अपने आप को जब हम रखते हैं, ये, ये विश्वास, ये जो अपने विश्वास की जो जांच है कि ये सच्चा है कि नहीं, हमें इस तरीके से अपने आप को प्रभु के सामने लेकर जाने की जरूरत है। प्रभु बताएगा। हमारे लिए बड़ा मुश्किल है ये कई बार इस बात को समझना। हम सोचते हैं कि हम सारी चीज़ें तो कर रहे हैं, प्रार्थना भी करते हैं, चर्च भी जा रहे हैं, फास्टिंग प्रेयर भी कर रहे हैं, वेडनेसडे को भी जाते हैं, सब चीज़ें तो कर रहे हैं, इसका मतलब संडे को भी समय से जाते हैं, बस इसका मतलब मेरा विश्वास सही है। और हम अपने आप को बस इतना, इतने चीज़ों के अंदर ही सीमित करके रखते हैं। हम इतने चीज़ों में ही अपने आप को क्या करके रखते हैं, सीमित करके रखते हैं। लेकिन विश्वास परमे जो जिस परमेश्वर पर हम विश्वास करते हैं वो नहीं चाहता कि हम सीमित रहें। क्या नहीं चाहता वो? कि हम सीमित रहें, है ना। विश्वास में आने के बाद हम सिर्फ इतना ही करते हैं कि हम आ, बाकी कुछ चीज़ें थी पुरानी जो हम करते थे वो हमने छोड़ दी, अब वो हम नहीं करते। हम बड़ी संतुष्टि होती है कि हाँ अब हम विश्वासी हैं। उसके बाद हम चर्च आना शुरू करते हैं, संडे को, वेडनेसडे को यूथ मीटिंग में बच्चे आते हैं, फिर सोचते हैं कि हाँ अब तो मैं विश्वासी हूँ, मैं, मेरा विश्वास अच्छा है, सच्चा है। लेकिन विश्वास, हमारा जो विश्वास का जो प्रगटावा है वो इतनी चीज़ों तक सीमित नहीं है। परमेश्वर चाहता है कि हमारा विश्वास एक अलग तरीके से दिखे हमारी ज़िंदगी के द्वारा। आइए हम याकूब अध्याय दो निकाल लेंगे। याकूब दो उसका चौदह से छब्बीस तक हम आज सीखेंगे। इसमें लिखा है चौदह में, हे मेरे भाइयों, यदि कोई कहे कि मैं विश्वास करता हूं पर कर्म न करे तो इससे क्या लाभ? क्या ऐसा विश्वास उसका उद्धार कर सकता है? अब इस वचन को सुन के थोड़ा सा अजीब लगेगा कि बाइबल तो कहती है कि उद्धार कर्मों पे आधारित नहीं है, पौलुस तो कुछ और कहता है। इफिसियों दो आठ पढ़िए। क्योंकि विश्वास के द्वारा अनुग्रह ही से तुम्हारा उद्धार हुआ है, और यह तुम्हारी ओर से नहीं वरन परमेश्वर का दान है। यह कार्यों के कारण नहीं जिससे कि कोई घमंड करे, क्योंकि हम उसके हाथ की कारीगरी हैं जो मसीह यीशु में उसके भले कार्यों के लिए सृजे गए हैं, जिन्हें परमेश्वर ने प्रारंभ ही से तैयार किया कि हम उन्हें करें। तुम्हें जो उद्धार मिला है वो विश्वास के द्वारा अनुग्रह से मिला है, कर्मों के कारण तुम्हें नहीं मिला। तुम जो कार्य करते हो उससे तुम्हें ये उद्धार नहीं मिला। पौलुस इस प्रकार कहता है, याकूब इस प्रकार कहता है कि कोई कहता है कि मैं विश्वास करता हूं पर कर्म न करे तो इससे क्या लाभ? क्या ऐसा विश्वास उसका उद्धार कर सकता है? हमें ऐसा लगता है कि दोनों आपस में लड़ रहे हैं। पौलुस कह रहा है कि विश्वास से अनुग्रह से उद्धार होगा। याकूब कह रहा है कर्म, तू कह रहा है विश्वासी हूं लेकिन तू कर्म नहीं कर, करता, तो ऐसा विश्वास तेरा उद्धार कर सकता है? दोनों का हमें आपस में हमें ऐसा लगता है कि लड़ रहे हैं, लेकिन ये लड़ नहीं, नहीं, नहीं रहे हैं। इनके हम सही संदर्भ में जाकर इन चीजों को समझेंगे तो समझ में आएगा। पौलुस हमें ये बताना चाहता है, देखो तुम्हारा उद्धार किस प्रकार हुआ है। पौलुस क्या बता रहा है? पौलुस ये कह रहा है कि देखो तुम्हारा उद्धार किस प्रकार हुआ है, अनुग्रह से विश्वास के द्वारा तुम्हारा उद्धार हुआ है। वो हमें दिखाना चाह रहा है, वो यहूदी लोगों को दिखाना चाह रहा है, देखो तुम्हारा विश्वास अनुग्रही से विश्वास के द्वारा तुम्हारा उद्धार हुआ है। और याकूब ये कह रहा है कि दिखने दो अपने जीवन से कि तुम्हारा उद्धार हुआ है। हालेलुया। याकूब कह रहा है कि दिखने दो कि तुम्हारे, तुम्हारा उद्धार हुआ है। तुम अपने जीवन से दिखने दो कि तुमने परमेश्वर के अनुग्रह को पाया है। तुम अपने जीवन से दिखने दो कि हमारे जीवन में परिवर्तन हुआ है। याकूब ये दिखाना चाह, ये बताना चाहता है। समझ में आया आप लोगों को दोनों चीजें समझ में आया? दोनों को अब देख लिया हमने कि किस प्रकार, आ, दोनों बातचीत कर रहे हैं। तो हमें अपने, अ, पौलुस एक जगह ये भी कहता है, अ, कुरिन्थियों में तेरह पांच में कि अपने आप को परख कर देखो कि विश्वास में हो या नहीं। तुम लोग, तुम लोग अपने आप को परख कर देखो कि विश्वास में हो भी कि नहीं। तो अब हम अपने विश्वास को किस प्रकार पहचानेंगे कि मेरा विश्वास सही है या नहीं है? ठीक है, जिस प्रकार हमने वचन पढ़ा कि हम अपने आप को परख कर देखें, हम किस प्रकार अपने आप को परख कर देख सकते हैं। चौदह में हम देख रहे हैं कि विश्वास तो हम करते हैं, लेकिन क्या हम कर्म करते हैं?
विश्वास तो हम, विश्वास में तो हम आ गए हैं, प्रभु यीशु मसीह पर हमने विश्वास कर लिया है, लेकिन क्या हम विश्वा-, अपने विश्वास के द्वारा जो हमारे अंदर परिवर्तन हुआ है, उस परिवर्तन का प्रगटावा हम क्या अच्छे भले कार्यों के द्वारा करते हैं? अगर हम विश्वास में हैं तो परमेश्वर चाहता है कि हम अपने उस विश्वास को हम कार्यों के द्वारा अपने लोगों के बीच में और समाज के बीच में क्या करें, प्रकट करें। हालेलुया। तो हम आज अपने आप को जांचेंगे कि कैसे मेरा विश्वास कैसा है। जांचने के लिए यहाँ पर 15 में दिया हुआ है किस प्रकार जांचें हम अपने विश्वास को। एक उदाहरण यहाँ पर याकूब देता है, लिखा है यदि किसी भाई बहन के कपड़े न हो और उन्हें प्रतिदिन के भोजन की जरूरत हो और तुम में से कोई कहे कुशल से जाओ, गर्म और तृप्त रहो, पर उन्हें कोई वस्तु न दे, तो उसके शरीर के, जो उसके शरीर के लिए आवश्यक है, तो क्या लाभ? अगर तुम कहते हो कि मैं विश्वासी हूं, मैं यीशु पर विश्वास करता हूं, लेकिन तुम्हारे पड़ोस में या तुम्हारी कलीसिया में या तुम्हारे आसपास कोई ऐसा व्यक्ति तुम देखते हो जिसे खाने की ज़रूरत है, जिसे कपड़ों की ज़रूरत है, हम उसको उसकी मदद करने के बजाय हम सिर्फ उसको क्या बोलते हैं, प्रभु तुझे आशीष दे, ध्यान रखना, ठीक है, हमें आपकी चिंता है, उनके सिर पे हाथ फेरेंगे, टेंशन मत लो, चिंता मत करो, परमेश्वर आपकी मदद करेंगे, परमेश्वर आपकी सहायता करेंगे। हम कई बार इस प्रकार करते हैं। जो सच्चा विश्वास, क्या हमारा विश्वास सच्चा है? यहां पर जो उदाहरण दिया है उससे हमें पता चलता है, हम अपने आप को देख सकते हैं, क्या हमने कभी इस प्रकार किया है कई बारी कि किसी को हमने जरूरत में देखा, हम अपने आप को विश्वास ही प्रकट करते हैं, उसके लिए हम प्रार्थना भी कर देते हैं, प्रभु इसकी मदद कर, भाई प्रभु ने तुझे ही भेजा उसकी मदद करने के लिए, कर उसकी मदद। लेकिन हम कई बार क्या करते हैं, सिर्फ शब्दों में उनको सांत्वना देने की कोशिश करते हैं, चिंता मत करो, परमेश्वर आपकी सहायता करेंगे, टेंशन मत लो, प्रभु आपके साथ में हैं, प्रभु आपकी ज़रूरतों को पूरा करेंगे। अपने आप को विश्वासी दिखा रहे हैं, हम अपने सामने वाली जो भाई बहन है विश्वासी हैं या विश्वासी नहीं भी हैं, हमें उनकी ज़रूरत को हमें दिखाई नहीं दे रही है। तो क्या सच में हम विश्वास में हैं? हम जिस पर विश्वास करते हैं वो परमेश्वर दूसरों की जरूरत के लिए अद्भुत कार्य करता था, उनकी जरूरतों को पूरा करता था। हम उस विश्वा-, उस परमेश्वर के विश्वासी अपने आप को बोलते हैं, लेकिन उसके जैसे कर्म हमारे जीवन में हमें कई बार नजर नहीं आते।
हम करते नहीं है, सिर्फ हम अपने आप को एक विश्वासी करके मैं मसीह हूं इस प्रकार अपने आप को प्रदर्शित करते हैं। याद रखिए, जो पहली बात हम यहां से सीखते हैं कि सच्चा विश्वास सिर्फ शब्दों तक सीमित नहीं होता। अगर हम विश्वासी हैं, सच्चे विश्वासी हम, अगर हमारा विश्वास सच्चा है तो आप अपने जो भाई बहन हैं, जो जरूरतमंद हैं, आप उनकी अपेक्षा नहीं, उनकी उपेक्षा नहीं करोगे। आप उनके लिए सिर्फ प्रार्थना नहीं करोगे, सिर्फ प्रार्थना नहीं करोगे, आप उनके लिए जो आपसे बन पड़ेगा आप उनके लिए करोगे। सच्चा प्रेम, जो सच्चा विश्वास है, वो अगर वो सिर्फ शब्दों तक सीमित नहीं होता। अगर मैं कहूं मैं विश्वासी हूं और मेरा अगर मैं अगर मेरा विश्वास सच्चा है तो मेरे सामने जो जरूरतमंद है मैं उसकी जरूरत को क्या करूंगा, उनको पूरा करूंगा, मैं ध्यान रखूंगा। मैं सिर्फ शब्दों से सांत्वना नहीं दूंगा। परमेश्वर चाहता है कि इस समाज के अंदर हम अपने विश्वास को, जो उद्धारकर्ता परमेश्वर पर है, उस प्रेम को हम इस समाज के अंदर दिखाएं। सिर्फ अपने आप को विश्वासी विश्वासी बोलने से कुछ नहीं होने वाला। ये फिर एक खोखला विश्वास हो गया, एक खोखला बिल्कुल जो खाली है अंदर से, कुछ नहीं है। सच्चा विश्वास सब सिर्फ शब्दों तक सीमित नहीं रहता। अगर हम इस प्रकार करते हैं कि हम आप चिंता ना करें, प्रभु आपकी मदद करेगा, ध्यान रखें अपना, ठीक है प्रभु आप आशीष दे और हम चले आते हैं। हम इस प्रकार अपने आप को उन लोगों के सामने प्रकट करते हैं, तो क्या सच में, क्या हमारे विश्वास में कोई सच्चाई है? बताइए, कोई सच्चाई है अपने हमारे विश्वास में? क्या ये झूठ झूठा विश्वास नहीं ठहरा? हम सिर्फ मसीह के मसीह के विश्वासी अपने आप को कह रहे हैं, लेकिन मसीह का चरित्र हमारे जीवनों के द्वारा दिख नहीं रहा है, भले कार्यों के द्वारा। तो क्या ये विश्वास, इस विश्वास में कोई सच्चाई है? बताइए। तो सच्चा विश्वास जो होता है वो सिर्फ शब्दों तक सीमित नहीं होता। सच्चा विश्वास भले कार्यों में दिखाई देता है, सिर्फ भावनाओं में नहीं, है ना। भावनात्मक हो जाते हैं, बहुत बुरा लगा आपके साथ ऐसा हो गया, बहुत दिल दुखा आपके साथ ऐसा ऐसा नहीं होना चाहिए था, और बहुत बुरा लग रहा है कि आपके घर में खाने के लिए नहीं है, मुझे बहुत बुरा लग रहा है। फिर सिर्फ बातें करके हम आ गए, भावनाएं दिखा दी उनको, शायद आंसू भी दिखा दिए। जो जरूरतमंद हमारे भाई बहन हैं, हमने शायद उनको अपनी भावनाएं भी दिखा दी, जरूरत जो अपने आंसू भी दिखा दिए, लेकिन जरूरत पूरी नहीं करी उनकी।
जो सच्चा विश्वास है वो भले कार्यों में दिखाई देता है, सिर्फ भावनाओं में नहीं। सच्चा विश्वास भावनात्मक नहीं होता, क्रियात्मक होता है। वो क्रिया करता है, वो कार्य करता है। अब बोलेंगे कि भले कार्य क्या कर सकते हैं, ऊपर वाले उदाहरण में ही है। जरूरतमंदों की जरूरतों के लिए हमें खड़ा होना चाहिए। जो जरूरतमंद है उनकी जरूरतों को हमें समझना चाहिए। सेल्फिश जिंदगी हमें कभी नहीं जीनी चाहिए। एक विश्वासी होके हम क्या बोलते हैं, स्वार्थी जीवन कभी ना जिए। स्वार्थ जो है परमेश्वर का गुण नहीं है। प्रेम परमेश्वर का गुण है, देना परमेश्वर का गुण है, दूसरे के दुख को समझना परमेश्वर का गुण है, दूसरे की पीड़ा को समझना परमेश्वर का गुण है, दूसरों की जरूरत को पूरा करना परमेश्वर का गुण है। हम कई बार इतने स्वार्थी हो जाते हैं, हमें, हम लोगों, हम जरूरतमंदों को इग्नोर कर देते हैं, अनदेखा कर देते हैं, झूठी सांत्वना देते हैं। कई बार हम उनको झूठी, बस शब्दों की झूठी सांत्वना हम उनको देते हैं। इस प्रकार का जो विश्वास होता है ना, वो झूठे प्रेम की तरह होता है, झूठे प्यार की तरह, जिसमें वायदे बहुत होते हैं, पूरा कुछ नहीं होता, क्रियात्मक कुछ नहीं होता। शादीशुदा लोग कितने हैं? बहुत सारे लोग हैं। आप अपनी पत्नी से प्रेम करते हैं? भाई लोग उठाइए हाथ। अपनी पत्नियों से प्रेम करते हैं? करते हैं कि नहीं? अरे आवाज नहीं आ रही, घर जाके जवाब देना पड़ेगा फिर। करा करो। अगर हम अपनी पत्नियों से प्रेम करते हैं तो उस प्रेम को अलग-अलग तरीके से, उस वो प्रेम कैसा होता है, हम सिर्फ शब्दों से बोलते हैं मैं तुमसे बहुत प्यार करता हूँ, I love you, सिर्फ इतने तक तो सीमित नहीं होता ना। कभी-कभी उनको बाहर लेकर जाते हैं, उनके साथ में टाइम स्पेंड करने, खाना खाने चले गए। कभी-कभी उनको तोहफा देते हैं, है ना, गिफ्ट देते हैं उनको अपना प्रेम को दिखाने के लिए। ये तरीका है अपने प्रेम को प्रकट करने के लिए, है ना। उनसे उनकी तारीफ करते हैं, उनसे अच्छी अच्छी बातें करते हैं, शॉपिंग भी कराते हैं, कपड़े वपड़े भी दिलाते हैं। ये तो खैर एक दूसरी बात, वो तो वैसे भी मतलब प्रेम की बात मैं कर रहा हूँ। प्रेम जब हम करते हैं वो उमड़ के आता है, वो क्रियाओं में आता है। फिर हम कुछ करते हैं उनके लिए, जिससे आप प्यार करते हैं उसके लिए आप कुछ करते हैं। सच्चा प्रेम ऐसा होता है। लेकिन झूठा प्रेम कैसा होता है, वो सिर्फ उसमें बातें होती हैं, उसमें सच्चाई कुछ नहीं होती, उसमें क्रिया कुछ नहीं होती, उसमें किया कुछ नहीं जाता। झूठा विश्-, जो हमारा जो बिना कर्मों का विश्वास भी कुछ ऐसा ही होता है। एक पास्टर और उनकी टीम एक जगह पे गई सुसमाचार सुनाने के लिए। क्या करने के लिए?
सुसमाचार सुनाने के लिए। अच्छा काम कर रहे थे? यस, प्रभु का काम कर रहे थे, अच्छी बात है। वो सुसमाचार सुनाने के लिए गए, पूरी गाड़ी भर के वहां पर गए हुए थे। और वो जिस गांव में उन्होंने जाना था उस गांव में पहुंचे। उस गांव में पहुंचने के बाद उन्होंने तैयारी की कि हम यहाँ पर अब सेटअप लगाएंगे, लोगों को बुलाएंगे, सुसमाचार सुनाएंगे। जो भी उनकी तैयारी थी वो करने में जुट गए। लेकिन उनको पता चला कि लोग, लोगों के घरों में पानी नहीं है पीने के लिए। क्या नहीं है? पानी नहीं है, पानी की बहुत ज़्यादा कमी है। उन्होंने लोगों से बातचीत की कि आ, क्या बात है, पानी नहीं यहाँ पे। उन्होंने बोला पानी यहाँ पर नहीं आता। सुसमाचार सुनाने गए थे, लेकिन जब उनको पता चला कि इनके गांव में पानी नहीं है, उन्होंने उनको सुसमाचार नहीं सुनाया। सुसमाचार नहीं सुनाया। क्या किया? गए और उनके लिए पानी के टैंकर भरवा के उनके गांव में लेकर आए। हालेलुया। सुसमाचार उन्होंने उस वक्त नहीं सुनाया क्योंकि उन्होंने उनकी जरूरत नजर आई और परमेश्वर का प्रेम जो उनके अंदर था और उनका जो सच्चा विश्वास था, उन्होंने, उसने उनको प्रेरित किया कि आप इनकी जरूरत को पूरा कीजिए। और उन्होंने परमेश्वर की इस आज्ञा को मानते हुए वो गए और पानी टैंकर भर के लेकर आए और उनके लिए पानी की व्यवस्था की। हालेलुया। सच्चा विश्वास कर्मों के द्वारा दिखता है। हालेलुया। तीसरा बात जो है कि सच्चा विश्वास दूसरों की जरूरतों को समझता है और उसे पूरा करता है। समझता है अपने जो आपके अंदर अगर सच्चा विश्वास है, सच्चे परमेश्वर से प्रेम करने वाले अगर हम लोग हैं, तो हम दूसरों की जरूरत को समझेंगे, दूसरों की जरूरतों को पूरा करेंगे। इसमें त्याग भी है। सच्चा विश्वास त्याग की मांग भी करता है। हालेलुया। हमें सच में ऐसा करना चाहिए। हम सिर्फ कई बार ऐसे बोल देते हैं, परमेश्वर तेरी मदद करेगा, उसको जरूरत है भाई, उसके बच्चा बीमार है, उसकी बीवी बीमार है, उसको कुछ पैसे चाहिए कि वो इलाज करवाए जाके। लेकिन हम बोलते हैं प्रभु तुम्हारी मदद करेगा, सहायता करेगा, ठीक है, प्रार्थना कर देते हैं, सिर्फ इतना कह के आते हैं, अपनी जेब में हाथ नहीं डालते कि उसके लिए हाथ बढ़ाए। और सच में ये बात, ये देखिए, इस प्रकार करने वाले व्यक्ति का विश्वास क्या सच्चा है? अगर वो ये कह रहा है कि परमेश्वर तेरी मदद करेगा, तो वो खुद के लिए ये बात क्यों नहीं सोचता कि मेरे पास जो धन है मैं इसकी जरूरत को पूरा करने के लिए दे दूं, मेरी जरूरत परमेश्वर पूरी करेगा। दूसरों को बोलना आसान लगता है, परमेश्वर तेरी जरूरत पूरा करेगा। हम वही बात कई बार खुद के लिए नहीं सोचते, कोई बात नहीं, मेरे पास कम है लेकिन इनको दे देता हूं, परमेश्वर करेगा मेरी मदद। सिर्फ शब्दों तक हम आ, हमारे विश्वास को जो उसको हम सीमित रखते हैं। सच्चा विश्वास शब्दों तक सीमित नहीं होता। सच्चा विश्वास जो है वो भले कार्यों में दिखाई देता है, सिर्फ भावनाओं में दिखाई नहीं देता। सच्चा विश्वास दूसरों की जरूरतों को समझता है और उसे पूरा करता है। हालेलुया।
सत्रह में आगे हम पढ़ते हैं क्या लिखा है। सत्रह में लिखा हुआ है, वैसे ही विश्वास भी यदि उसके साथ कार्य न हो तो अपने आप में मृतक है। यदि किसी भाई या बहन के पास कपड़े न हो और उन्हें प्रतिदिन के भोजन की आवश्यकता हो और तुम में से कोई उनसे कहे कुशल से चले जाओ, गर्म और तृप्त रहो, पर उन्हें वो वस्तु न दे जो उनके शरीर के लिए आवश्यक है, तो क्या लाभ। वैसे ही विश्वास भी यदि उसके साथ कार्य न हो तो अपने आप में मरा हुआ है, मृतक है, मरा हुआ है। विश्वास, हम बोलते बहुत विश्वासी हैं, विश्वासी हैं। अगर हमारे विश्वास के अंदर परमेश्वर के प्रेम हम प्रकट नहीं करते भले कार्यों के द्वारा, और हम बस अपने आप को इतनी चीज़ों तक सीमित रखते हैं कि संडे को आगे प्रार्थना करने के लिए, वेडनेसडे को आगे, और अपने घर में फिर बस वापस वैसी ही जिंदगी। सच्चा विश्वास क्रियात्मक होता है। बोलिए, क्रियात्मक होता है, कार्य करने वाला होता है। हम सिर्फ वर्ड में, शब्द में उलझे रह जाते हैं, लेकिन सच्चा विश्वास शाब्दिक नहीं, क्रियात्मक होता है। हालेलुया। आप अपने आप से हम एक सवाल पूछें, मैं दस साल से विश्वास में हूं, मैं दो साल से विश्वास में हूं, मैं इतने साल से विश्वास में हूं, क्या मेरा विश्वास सच्चा विश्वास है? वचन हमें बता रहा है साफ साफ, हमें समझाने के लिए कि तुम्हें जांचना है तुम्हारा विश्वास कैसा है। क्या तुम्हारा विश्वास सिर्फ शब्दों तक सीमित है? तो सच्चा विश्वास नहीं है। क्या तुम्हारा विश्वास भले कार्यों में नहीं दिखाई देता, सिर्फ भावनाओं में दिखाई देता है? तो विश्वास हमारा सच्चा नहीं है। अगर हम दूसरों की ज़रूरतों को समझते नहीं हैं, पूरा नहीं करते हैं, अनदेखा कर देते हैं, तो सच में हमारा विश्वास आज तक सच्चा विश्वास नहीं है। आप अपने आप से सवाल पूछें, अपने आप से पूछिए कि मेरे को इतने साल हो गए विश्वास में आए हुए, मेरा विश्वास जिंदा विश्वास है, जीवित है या मरा हुआ है, लाश है या एक चल एक, एक जीवन वाला विश्वास, जीवित विश्वास है। विश्वास तब तक निरर्थक है जब तक उसमें कार्य नहीं है। कोई अर्थ नहीं है ऐसे विश्वास का जो दूसरों की परवाह नहीं करता, जो दूसरों की चिंता नहीं करता, जो दूसरों के भले के लिए खड़ा नहीं होता। ऐसा विश्वास का कोई मायने नहीं है, कोई मतलब नहीं है, कोई अर्थ नहीं, निरर्थक है, कोई अर्थ नहीं इस प्रकार के विश्वास का जब तक उसमें कार्य नहीं है। क्या हम कार्य करते हैं? क्या हम विश्वासी दिखने वाले विश्व, क्या हम अपने विश्वास का प्रगटावा भले कार्यों में करते हैं? देने के किसी को मदद करी है हमने, किसी को जरूरतमंद की मदद कर दी, किसी भूखे को खाना खिला दिया, किसी के दुख में जाके खड़े हो गए, उसके साथ में हम उसको सहारा दे रहे हैं। क्या हमारा जीवन इस प्रकार का है या फिर सिर्फ रूखा सूखा जीवन है?
संडे को दिखाई देते हैं सिर्फ, उसके बाद बस अपनी ज़िंदगी में हम घुले हुए हैं, कोई भी कुछ अंदर कुछ हो नहीं रहा है। आपको पता है संसार में सबसे ज़्यादा मसीही लोग हैं, किस किस को पता है? लेकिन सबसे ज़्यादा मसीही लोग हैं, फिर भी एक वो वाला बदलाव नज़र नहीं आता, वो वाली बात नज़र नहीं आती जो नज़र आनी चाहिए। इतने सारे सबसे ज़्यादा मसीही लोग हैं, लेकिन फिर भी एक सच्चाई कहीं दिखती नहीं है। कारण क्या है? ज़्यादातर जो मसीही लोग हैं वो बस ठंडे हो चुके हैं, सिर्फ ठंडे खाली हो चुके हैं, अंदर परमेश्वर का प्रेम नहीं है, खाली हो गए हैं, नाम के मसीही हो गए हैं। परमेश्वर नाम के मसीह नहीं चाहता, परमेश्वर काम के मसीह चाहता है। परमेश्वर नाम के मसीही, परमेश्वर क्या चाहता है? काम के मसीह चाहता है। हालेलुया। बाइबल के अंदर हम देखते हैं, सबसे आज प्रशांत अंकल प्रचार कर रहे थे सुबह, उन्होंने बहुत अच्छी बात बताई कि बाइबल की जो पहली किताब है जेनेसिस उत्पत्ति, उसका पहली शुरुआत जब आप देखते हो वो शुरू ही काम से होती है। परमेश्वर ने काम किया, परमेश्वर ने क्या किया? काम किया। फिर उसने आदम और हव्वा को रचा, उनको भी परमेश्वर ने काम दिया, काम करो। क्या दिया? हालेलुया। ये संसार जो है ये उस अदन की वाटिका के समान है, इसमें हमें परमेश्वर के कार्यों को करना है। क्या करना है? परमेश्वर के कार्यों को करना है। जब हम भले काम करते हैं, जब हम अच्छे काम करते हैं, तब हम समाज के अंदर मसीह को प्रदर्शित करते हैं कि मसीह ऐसा है। हालेलुया। प्रभु यीशु मसीह मनुष्य की देह में होकर वही संसार के अंदर आए और उन्होंने परमेश्वर के चरित्र को हमारे सामने प्रकट किया। उसने कर्मों के द्वारा, उसने वचनों के द्वारा, उसने प्रेम करने के द्वारा दिखाया कि परमेश्वर कैसा है। क्या किया? दिखाया कि परमेश्वर कैसा है। हालेलुया। अगर हम अपने आप को उसके अनुयायी बोलते हैं, कहते हैं, तो हमारे जीवनों से भले कार्य दिखने चाहिए। हालेलुया। सच्चा विश्वास जो होता है वो भले कार्यों को जन्म देता है। क्या करता है? सच्चा विश्वास हमारे अंदर भले कार्यों को क्या करता है? जन्म देता है। क्या हम भले कार्य करते हैं? अपने आप से ये सवाल हमें आज पूछना है। अगर हमारे अंदर सच में सिर्फ एक वही भावना है, सुखी भावना है विश्वासी वाले कि मैं विश्वासी हूँ, उससे अलावा और कुछ हमारे जीवनों में कार्य नहीं है, भावनाएं नहीं है, प्रेम नहीं है, समर्पण नहीं है, अधीनता नहीं है, भले कार्य करने की इच्छा नहीं है, तो सच में हमारा परिवर्तन हुआ ही नहीं है आज तक।
हमारा परिवर्तन हुआ ही नहीं आज तक। सच्चा परिवर्तन कार्यों के द्वारा दिखाई देता है। सच्चा परिवर्तन कार्यों के द्वारा क्या करता है? दिखाई देता है। हालेलुया। जैसे वो पास्टर जी गए थे वहां पर सेवा करने के लिए, लेकिन उन्होंने पहले उनकी ज़रूरत को पूरा किया। उनकी ज़रूरत पूरा होगी, उसके बाद हम उनको सुसमाचार देंगे। परंतु हे मूर्ख, क्या तू इस बात को मानने के लिए तैयार नहीं कि कार्य के बिना विश्वास व्यर्थ है? कोई मूल्य नहीं रखता, व्यर्थ है। अगर हमारे विश्वास में कार्य नहीं है, भले कार्य नहीं है, अच्छे कार्य नहीं है, तो व्यर्थ है हमारा विश्वास। इक्कीस में क्या हमारा पिता इब्राहिम कार्यों के द्वारा उस समय धर्मी न ठहराया गया जब उसने अपने पुत्र इसहाक को वेदी पर चढ़ाया? अतः तुमने देखा कि विश्वास उसके कार्यों में प्रकट हो रहा था और उसके कार्यों के परिणाम स्वरूप उसका विश्वास सिद्ध हुआ। उसके कार्यों के परिणाम स्वरूप उसका विश्वास क्या हुआ? सिद्ध हुआ। क्या काम किया था? एक बहुत लंबे अरसे के बाद में परमेश्वर ने अब्राहम को संतान दी। संतान देने के बाद में परमेश्वर ने कहा कि अब्राहम ऐसा कर, तू ना इसको मेरे लिए बलि कर दे, उस फलाने पर्वत पर जा और उसको तू मेरे लिए बलि कर दे। अब्राहम उसको लेके चल देता है और अपने बेटे को बलि करने के लिए तैयार हो जाता है, क्योंकि उसका जो अपने बेटे के प्रति प्रेम आ, से ज़्यादा परमेश्वर का के प्रति प्रेम था। उसको पता है कि इस संतान की जो वाचा थी परमेश्वर ने बांधी थी, उसी ने मुझे दिया है, और मैं जानता हूं कि ये अगर मर भी गया तो परमेश्वर इसको जिंदा कर सकता है। परमेश्वर ने मुझसे वाचा बांधी है कि मैं तुम्हें संतान दूंगा, अनगिनत संतान दूंगा, तो परमेश्वर इसको जीवित कर सकता है। उसका विश्वास था परमेश्वर के प्रति और उसको कुर्बान करने के लिए वो चल दिया। लेकिन जैसे ही वो कुर्बान करने लगा, उसको बलि देने लगा, परमेश्वर के दूत ने उसको आवाज दी कि इसको मत मार, मैं जान गया हूं कि तू मुझसे बहुत प्रेम करता है। हालेलुया। मैं जानता हूं कि जान गया हूं कि तू मुझ पर विश्वास करता है। और उसी बात को जो हजारों साल पहले बीती थी, उसके बाद में हम याकूब की पत्री में देखते हैं, याकूब उसका जिक्र करता है, उसके विश्वास का जिक्र करता है। एक ऐसा उदाहरण अब्राहम ने आ, सेट किया। उसने परमेश्वर की वाणी को सुना, उसने उसको आज्ञाकारिता के रूप में लिया और वो करने के लिए चल चलता चल पड़ा। उसके कार्य ने उसके विश्वास को सिद्ध किया और उसका उदाहरण आज हम यहां पर देखते हैं। हालेलुया।
उसके बाद राहाब के बारे में यहाँ पर लिखा हुआ है, राहाब एक वेश्या थी। अतः तुम देखते हो कि मनुष्य केवल विश्वास से नहीं परंतु कर्मों से धर्मी ठहराया जाता है। ये बात पहले हम सीख चुके हैं, मैंने बताया था। वैसे ही राहाब वेश्या भी जब दूतों को अपने घर में उतारा और दूसरे मार्ग से विदा किया तो क्या कार्यों से धर्मी न ठहरी? अतः जैसे शरीर आत्मा के बिना मृतक है, वैसे ही विश्वास भी कार्य के बिना मरा हुआ है। राहाब वैसा एक विश्वास, वो यहूदी जाति से नहीं थी, अन्य जाति थी, और वो एक दूसरे देश में रहते थे। और जब वो वहाँ के जो यहूदी जो भेदिए थे वहाँ पर गए तो उनके राहाब के घर में उन्होंने पनाह ली। और राहाब को पता था कि ये उस परमेश्वर के जन हैं जो यहोवा परमेश्वर है। उसको याद थी मिस्र में घटी घटनाएं, उसको पता थी राहाब को, और उसके अंदर एक विश्वास था कि परमेश्वर ही यहाँ पर अपना राज्य स्थापित करने वाला है। और परमेश्वर के इस, परमेश्वर के और ध्यान देते हुए, उस पर विश्वास करते हुए उसने इनका साथ दिया। और उस नगर में सब तो मारे गए, लेकिन इसको बचा लिया गया क्योंकि इसने परमेश्वर पर विश्वास किया था। तो यहाँ पर राहाब को भी एक अच्छे कार्य करने वाली के रूप में यहाँ पर दिखाया गया है। अगर हम विश्वास करते हैं वो कार्य में दिखता है। बोलिए, अगर मैं विश्वास करता हूँ वो मेरे कार्यों में दिखाई देगा। सच्चा विश्वास दिखाई देता है, सच्चा विश्वास हमारे जीवन से झलकता है। हालेलुया। लास्ट में जो 26 में ऐसे लिखा है, अतः जैसे शरीर आत्मा के बिना मृतक है, ठीक वैसे ही विश्वास भी कार्य के बिना क्या है, मरा हुआ है। आप अपने आप से सवाल पूछ सकते हैं, मेरा विश्वास जिंदा है या मरा हुआ? इतने साल से हम जा रहे, अपने चर्च में आ रहे हैं, कहीं ऐसा ना हो कि हम धोखा, धोखे में रह जाएं। वचन में ऐसे लिखा ना कि सब हे पर, हे प्रभु हे प्रभु कहने वाले स्वर्ग के राज्य में प्रवेश नहीं करेंगे। कोई कहेगा प्रभु तेरे नाम से मैंने भविष्यवाणी की थी, तेरे नाम से मैंने ये करा था वो करा था, लेकिन प्रभु कहता है मैं तुम्हें नहीं जानता। अगर सही समय पर तुमने अपने आप को जांच लिया होता तो तुम्हें शायद ये इस बात को सुनना नहीं पड़ता। हमें अपने विश्वास को जांचने की जरूरत है। क्या हमारा विश्वास जीवित विश्वास है? क्या हमारा विश्वास कार्य करने वाला विश्वास है? हमें करना चाहिए। हमसे चाहे थोड़ा कार्य बनता हो हम थोड़ा करें। अगर हम जितना आपसे हो सके करिए, परमेश्वर के प्रेम को अपने कार्य के द्वारा दिखाइए, प्रदर्शित कीजिए। स्वार्थी जीवन जीना छोड़ दीजिए। मसीही जीवन स्वार्थी जीवन नहीं होता। स्वार्थ एक बहुत गंभीर पाप है। मतलबीपन एक बहुत गंभीर पाप है।
हमारा विश्वास हमारे कार्यों के द्वारा, भले कार्यों के द्वारा हमारी कलीसिया में, हमारे परिवार में, हमारे समाज में दिखना चाहिए। हम मसीह को प्रज-, अ, प्रेजेंट कर रहे हैं, मसीह को दिखा रहे हैं अपने भले कार्यों के द्वारा। अपने विश्वास के प्रमाण को हम दे रहे हैं अपने कार्यों के द्वारा। आपके भले कार्य आपके विश्वास का क्या होता है? प्रमाण होता है कि मैं मसीह पे विश्वास करता हूं, जीवित परमेश्वर पर। याकूब ये बताता है कि विश्वास और कार्य के बीच की कड़ी इतनी नज़दीक है जितनी मनुष्य की आत्मा और शरीर के बीच है, इतनी नज़दीक है। यदि आत्मा शरीर से अलग हुई तो शरीर मरा हुआ है। अगर हमारे विश्वास से कार्य अलग हुए तो हमारा विश्वास मरा हुआ है। हमें भले कार्य करने हैं, परमेश्वर की आज्ञा है। मत्ती 5:16 में भी हम कहते हैं कि तुम्हारे भले कार्य इस सम-, अन्य जातियों के मध्य इस प्रकार चमके कि वो परमेश्वर की क्या करे, उन्हें देखकर परमेश्वर की आराधना करें, परमेश्वर की महिमा करें। हमें भले कार्य करने हैं क्योंकि वो उसके द्वारा हम अपने विश्वास का प्रमाण देते हैं कि हमारा विश्वास सच्चा है। हमें भले कार्य करने हैं क्योंकि भले कार्य करने के लिए प्रभु ने आज्ञा दी है। हमें भले कार्य करने हैं क्योंकि भले कार्य करने से प्रभु की महिमा होती है। हालेलुया। हमें अपने आप को जांचना है। हम शायद अपने आप को कह रहे हैं कि विश्वास में हैं इतने साल से, लेकिन हमने कहीं ऐसा ना हो कि हम धोखे में रह जाएं, कहीं ऐसा ना हो कि हम धोखे में रह जाएं। जिस प्रकार हम चीज़ों को खरीदते हुए हम जांच परख के देखते हैं, आज अपने आप को जांच परख कर देखिए। इतने साल हो गए मुझे विश्वासी विश्वासी कहते हुए अपने आप को, क्या मेरे विश्वास में सच्चाई है? क्या ये विश्वास बाहर अच्छे कामों में प्रदर्शित होता है? क्या यह विश्वास भले कार्यों में दिखाई देता है? या सिर्फ भावनात्मक कि क्या यह विश्वास दूसरों की ज़रूरतों को समझता और उसे पूरा करता है? क्या विश्वास मेरा अर्थपूर्ण विश्वास है? हमें अपने आप से पूछना है। हालेलुया। क्योंकि सच्चा विश्वास झलकता है। बोलिए, सच्चा विश्वास झलकता है, दिखता है आपके जीवन में। हालेलुया। अपनी जगह पे खड़े हो जाएंगे हम।